आज मैं आप ये लेकर आई हूं कलर फुल गोजिया की रेस्पी जो की होली पर बहुत अच्छी लगेगी जब इस तरह से आप बना की किसी को सर्व करेंगे तो पूंचेंगे लोग कि इस तरह से आपने कैसे बनाया है तो बहुत बढ़िया लग रहा है देखने में तो खाने सुरू करने से पहले मेरा आप सभी सी निवेदर है कि अगर आप मेरे चनल में नए है तो लाइक सब्सक्राइब से जरूर कीजिए चलिए शुरू करते हैं हमने लिया है एक बाउल तो यह बाउल में डालेंगे एक कप मैदा यह हो गया एक कप यहां पर थोड़ा से और ले देशी घी अगर आप चाहो तो रिफरंड भी ले सकते हो तो यहां पर देशी घी हम डाल रहा है है दो चमश हमने डाल दिया है अगर लगेगे थोड़ा मुड़ा आउट डाल देंगे इसको बढ़िया तरह से मिला लेना है क्योंकि गोजिया बनाने के लिए सबसे पहले त बना रहें दोस्तों मुझे तोड़ा से ज्यादा देर हो गई बनाने में क्योंकि घर में इस समय ज्यादा काम रहता है तो इसलिए ज्यादा समय नहीं मिल पाता है गोजिया बनाने के लिए तो आज मैंने समय निकाला है बढ़िया तरह से मुयन हमने कर लिया है तो यहां पर देख सकते हो कुछ इस तरह मुयन हुआ है तो टोटल इसमें लगा हैगी दो चममाच एकदम परफेक्ट है तो यहां पर हमने लिया है नर्मल दूद अगर आप चाहो तो पानी से भी आटा लगा सकते हो तो इसका बढ़िया से मुलाएं आटा लगा के रख लेना है मेरे उलियों में दर्द है इसलिए आटा लगाने में थोड़ी दिक्कत होती है मेरी यूटूब फेमली से हाथ जोड़ की निवेदन है कि आप इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहिए क्योंकि आपके सपोर्ट के विना हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं हमने आटा बढ़िया तरह से लगा लिया है थोड़ी लाइट की ववस्था कम अच्छी है इसी लिए क्लियर ज्यादा नहीं दीखता है पांच मिनिट की बाद में आटे को हमको इस तरह से कर लेना है तो हमने चार भागों में इसको बाट लिया है अब यहां पर इनको रखेंगे एक बाग को यहां रखेंगे कलर लिया है इसको बढ़िया तरह से मिला देते हैं अगर आपके पास लिक्विट वाला है तो उससे बहुत आसान हो जाता है इसको भी आप पानी में घोल करके डाल सकते हो तो चलिए इसको बढ़िया तरह से मिला लेते हैं क्योंकि होली में रंग बिरंगी गोजिया बनानी चाहिए तो लिजी हमने बड़िया तरह से मिला लिया कुछ इस तरह का है तो चलिए इसको साइड में रखते हैं और यहाँ पे डालेंगे रेट कलर इसको भी बड़िया तरह से मिला लेते हैं तुली जी इसको भी बड़िये तरह से मिला लिये हैं, तो इसको भी side में रखते हैं, यहां पे एक डbahn गोर लेंगे, यहां पे डालेंगे करा कलर यानि कि जिसे की चलेबी का कलर होता है कि त 10 कि हैं कि तीर के मिलाके रख लेते हैं है तो दिल्य हमने सभी को बड़ी तरह से मिक्स कर लिया है एक डोmayı सफेद रखा आ इachten इसको तब तक सेज होने देते हैं तब तक कुछ फोटान प्रोस्स्टा कर लेते हैं और यहां पी लिए है कुछ ड्राइफूट्स ड्राइफूट्स अपने मन पसंद के आप ले सकते हो कर्दाम यहां पर हमने लिया खस-खस यानि पोस्ता कदाना लिया है यह हमने थोड़ा से लिया है जायफल तो इतनी तो इतनी सारी हमारी समगरी पर आ gafal. रखा है तो खोया बहुत बड़ी से हमने घर में रेडी कर लिया है इसको साइट में रखते हैं गैस पर हमने एक छोटू से कढ़ाई रख दिया है अब इसमें डालेंगे देशी की गैस को हमने धीमा ही रखा है क्योंकि सारी चीजा हमको धीमी आज में ही भूनना है तो यहाँ पर सबसे आगे डालेंगे बड़ाम को इनको बढ़े तरह से चलाते हुए भून लेना है गैस को एक दम धीमा ही रखना है ने तुरन ड्राइफूट जल जाते हैं हलका से जब हम गरम करके गोजिया बनाते हैं तो इससे क्या होता है जल्दी से खराब नहीं होती है वैसे यहाँ पर हम थोड़ा से ही बना रहे हैं तो खराब जद बचे गाई नहीं तो खराब कैसे होगा तो यहाँ पे हम पिस्ता भी डाल दिये हैं, आगर आप चाहोत इसमें मखाने भी ले सकते हो, गैस के हमने बन कर दिया है, यहाँ पे चिरोंजी को डाल देते हैं, इसी गर्माहट से यह हो जाएगी, कि दिए चिरोंजी बहुत जल्दी से पक जाती है, तो चलिए कुछ आगे का प्रोसेस करते हैं, हमने लिया है ग्रेंडर जार तो इसे में डालेंगे गरी को, तो गरी को ग्रेंड करके जब डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा, अब अच्छे निकालके फेकेंगे नहीं, तो इसको अच्छी तरह से हम ग्रेंड कर लेते हैं, तो लिजी हमने ग्रेंड कर लिया है, कुछ इस तरह का है, अगर आप चाहों तो कद्दू कस करके डाल सकते हो, अब यहाँ पिलेंगे ड्राइपोर्स, इनको भी बढ़िया से ग्रेंड कर लेते हैं, इससे हम बच्चे बहुत आसानी से खा लेते हैं, मेरे बच्चे तो बिलकुर नहीं खाते हैं, अगर आप इसी तरह डाल देंगे तो एक भी नहीं खाएंगे, तो लिजी ग्रेंड कर लिया है, पिस्ता का कितना बढ़िया से कलर आया है, जिसे लगता है कलर पड़ा है, तो पिस्ता हरा कलर का एकदम बढ़िया से कलर आ गया है, अब यहाँ पे डालेंगे खस-खस को, अब यहाँ पे डालेंगे इलाची, इलाची को मैंनी खोल दिया है, बस इस तरह से डाल दिया है, अगर आप चाहँ हो तो पॉडर बना के भी डाल सकते हो, और यहाँ पे डालेंगे जैफल, इसको इस तरह से प्रस करके डाल देते हैं, तो बहुत अच्छा से स्वाद आता है, जरूर एक बार इसको ट्राई कीजेगा, यहाँ पे डालेंगे खोया, और डालेंगे चीनी मीठा के लिए, तो मैंने एक कफ लिया है, इतना से बचा लिया, क्योंकि मीठा ज़्यादा नहीं अच्छा लगता है, तो मीठा आप अपनी इसाप से कर सकते हो, कम या ज़्यादा, तो अच्छी तरह से मिला लेते हैं भूरा वाली चिनी की रेस्पी अगर आप देखना चाहते हो घर में जैसे भूरा की चिनी कैसे बनाते तो आप हमारे चनल पे देख सकते हैं हमने अपलोड कर दिया है तो भूरा वाली चीनी बहुत आसानी से जहटपडगर में बन जाती है अगर आपको पसंद देते हैं यहां सूजी भून करके डाल सकते हैं यहां पे सूजी को हम ही स्क्रिप करते हैं तो लीजी बहुत बढ़िया से रेडी हो चुका है तो चलिए इसको अब साइड में रखते हैं तो लीजी आटा हमारा बहुत बढ़िया से सेट हो चुका है अब इसको हम लोईया बना के बेल लेते हैं तो सबसे आगे सफेद वाला भाग हमको बेलना होगा अगर हम कलर वाले बेल देंगे तो सफेद वाले में कलर आजाएगा तो लिजी हमने इतना पतला बेल लिया तो इसी तरह हम सभी को बेल के रख लेते हैं तो लिजी हारा वाला भाग भी इसी तरह हमने बढ़िया से बेल लिया, इसको भी साइड में रखते हैं अब यहां पे रेड़ वाला लेंगे, इस तरह से बेल लेंगे अगर बेलने में दिक्कत हो रही है, थोड़ा से आप सुखा आटा लगा सकते हो तो चलिए बेल के पि Watts दिखाते हैं तो लिजी इसको भी आपने बढ़िया तरह से बेल लिया है, कुछ इतना पतला है तो चलिए इसको साइड में रखते हैं तीला वाला भी बढ़िया से हमने बेल लिया, कुछ इतना पतला अब हम इसके उपर रखेंगे सफेद भाग रोटी बिल्कुन एक नाप की होनी चाहिए अगर थोड़ा मुड़ा इधर उदर होजा थोड़ा इस तरह से खींज दीजिए अब यहाँ पे रखेंगे हारा वाला भाग अब यहाँ पे रेड़ वाला अब इस तरह से इसको फोल्ड कर देना है अब यहाँ पे एक चाकू लेना है इस तरह से इसको चलाते हुए इस तरह से काटना है और छोटी छोटी लोईया काटना बड़ी नहीं काटना है जैसे कि इतनी इतनी बस इतनी छोटी छोटी काट लेना है तो चलिए काटिंग करके पिर आपको होन दिखाते हैं तो लिजी हमने बढ़िया से कटिंग कर लिया है अब करना क्या है इसको थोड़ा इस तरह से कर लेना है इसको इस तरह से आसानी से चिप्टा कर देना है तो इनको सभी को हम साइड में रखते हूं और यहां पर थोड़ा से सूखा अठा डालते हैं जिसे कि हमारे गाव में बोला जाता है पर्थन तो अक्सार हम गाव में बोलते हैं पर्थन तो इस तरह से इसको हलके हाँ से बेलना है बिलकुन हलके हाँ से गुमाते हुए इस तरह से बेल लेना है इस तरह से बे लेना है, मोटा पतला आप अपनी साब से कर सकते हो, तो चलिए इसमें फिलिंग को भर देते हैं, और साइड में थोड़ा से पानी लगाएंगे, अगर आप चाहें तो मैदा का घोल बना के इसमें लगा सकते हो, बस इस तरह से इसको जोड़ देना है, तो यहाँ पर हम साइचा से नहीं बना रहे हैं, अगर आपके पास साइचा है, तो साइचा से बना दीजिए, बस इसको इस तरह से कर देना है, फिर इसको इस तरह से हम थोड़ा से मोड़ेंगे, अकेली वीडियो बनाने में काफी दिक्कत होती है कैमरा कहाँ पे है, मारा हाथ कहाँ पे है तो थोड़ी समस्या हो जाती है तो ये लीजिए, बढ़िया से एक गोजिया बन गई है तो इसी तरह हम सभी को बना लेते हैं तिली जी दोस्तों हमने सभी को बना लिया है ये दस बनी है तो यहाँ पर गिन लेते हैं एक दो तीन चर पांचे साथ आट नो दस दस गोजिया हमारी बन के रेडी हो चुकी है जैसे कि मैंने इसमें रोटी का सफेद वाला कलर एक रखा है आप चाहो तो दो मतलब रोटी सफ इसमें रख सकते हो तो यहाँ पर एक कलर है तो यहाँ पर कम दिख रहा है सफेद वाला कलर तो कुछ इस तरह की बनी है तो एक तम फिर भी परफेक्ट बन चुकी है बहुत अच्छी लगती है देखने में लगता है इनको इसी तरह रखे रहो तो चलिए इनको फ्राई कर लेते हैं कड़ाई पर तेल हमने रख दिया है पहले से तो हलका फुलका गरा हो चुका है ज्यादा एकदम गरम नहीं है तो यहाँ पर दीरे-दीरे करके इस तरह से इनको डालेंगे जैसे कि ज्यादा हाई फ्लेम पर बिलकुन नहीं पकाना क्यूंकि इसमें जो है थोड़ पर देना है तो चलिए इसको मीडियम फ्लेम पर बड़ी तरह से पका के पिर आपको दिखाते हैं तो लीजी हमने बड़ी तरह से पका लिया आप इनको बाहर निकालके रख लेते हैं इसी तरह हम दूसरे बैज का भी निकाल लेते हैं तो लीजी हमने सभी को बड़िया तरह से फ्राई कर लिया है अब बहुत अच्छी से इसमें लेयर आई है तो हलकी फुल की लेयर आई बहुत बड़िया से बने यहां पर देख सकते हो कि यह बहुत आसानी से टूट भी रहा है काफी अच्छे बने हैं तो यहां पर आप द झाल झाल